हेलो, नमस्कार, जय हिंद। chandigarh police constable vacancy की बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। इसके बारे में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्या आप भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, भरने के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इत्यादि के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे इस वीडियो में। तो कृपया वीडियो में बने रहें और अभी तक अब अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो बार बार आपके सामने आती रहती है। और अगर इन सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, नोटिफिकेशन को ऑन कर लेंगे तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तथा वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर भी करें। तो चलते हैं, देखते हैं इसके बारे में क्या है संपूर्ण जानकारी। यह है recruitment notice for posting of constable executive IT. Date of publication advertisement, इसका डेट जो है डेट तेईस एक दो हज़ार चौबीस को आया है, यानी कि तेईस एक दो। Closing date of submission of online form, online form तेरह फरवरी तक होगा, यानी कि तेईस जनवरी से लेकर तेरह फरवरी तक ग्यारह उनसठ पी एम, यानी कि रात में ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक ये होगा। टेंटेटिव रिटन एग्जाम की डेट जो है, संभावित डेट तीन मार्च 2024 है। संभावित डेट तीन मार्च 2024 है। इसके लिए उससे पहले लास्ट मार्च के लास्ट वीक में, यानी कि tentative schedule of physical efficiency and management, यानी कि पीईएमटी के लिए फिजिकल एफिशिएंसी के लिए मार्च के लास्ट में, लास्ट वीक में इसके लिए फिजिकल एफिशिएंसी के लिए नोटिस आ जाएगा। आपको इसके बारे में पहले से सब कुछ डेट दे दिया गया है। देखिए पोस्ट डिटेल्स की बात अगर करें, डिटेल्स आप पोस्ट की, तो जनरल के लिए टोटल पैंसठ पोस्ट, ओबीसी के लिए उनतालीस पोस्ट, एससी के लिए सत्ताईस पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए तेरह पोस्ट। टोटल जो है एक सौ चौवालीस पोस्ट पर वैकेंसी होने वाली है। वैकेंसी अच्छी है, कम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है। Eligibility standards for these post are under. Age limit की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए अठारह से पच्चीस साल एज लिमिट होगी, अठारह से अट्ठाईस साल ओबीसी के लिए और एससी के लिए अट्ठाईस, अठारह से तीस साल, अठारह से पच्चीस, अठारह से अट्ठाईस और अठारह से तीस साल इसके लिए एज लिमिट होगी। एज लिमिट तेईस एक दो हज़ार चौबीस को काउंट की जाएगी, तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को। एज रिलैक्सेशन किनको किनको मिलेगा, देखिए relaxation up to maximum age of पैंतालीस age for E ex serviceman. E ex serviceman के लिए जब तक उनकी पैंतालीस साल एज हो जाती है तब तक वो भर सकते हैं इसमें। इनके लिए डेट जो है तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को ही निर्धारित की जाएगी। नेक्स्ट जो है अगर इसकी बात करें तो seven years ten relaxation Chandigarh home guards volunteer के लिए, चंडीगढ़ होम गार्ड्स वॉलंटियर में अगर आप हैं तो आपको छूट मिल सकती है। तेईस एक दो हज़ार चौबीस को ही डिसाइड डेट निर्धारित की जाएगी, वहीं से काउंट की जाएगी। दो वर्ष आपको छूट तब मिलेगा जब आप दो वर्ष से अधिक की सेवा दे चुके हैं। तीन वर्ष तब मिलेगा जब तीन वर्ष से अधिक की सेवा दे चुके हैं। पाँच वर्ष तब जब पाँच वर्ष से अधिक की सेवा मिल सकते दे चुके हैं। छः वर्ष उसी प्रकार से सात वर्ष, सात वर्ष अथवा सात वर्ष से अधिक की सेवा दे चुके हैं तो सात वर्ष एज में छूट मिल जाएगी। इस प्रकार से जितने वर्ष सेवा दे सकते हो दे चुके हैं उतनी वर्ष आपको छूट मिल जाएगी। हेड होम गार्ड्स में अगर सेवा दे चुके हैं जितनी वर्ष उतनी वर्ष छूट मिल जाएगी आपके कांस्टेबल में। लेकिन सात वर्ष से अधिक सेवा दे चुके हैं तो सात वर्ष की छूट मिलेगी। ऐसे लोग जो पुलिस कांस्टेबल में वर्किंग है, वर्क कर रहे हैं और काम कर रहे हैं अथवा रिटायरमेंट ले चुके हैं पुलिस कांस्टेबल से, लेकिन एग्जाम लेकिन लेकिन डिसमिस नहीं किए गए हों, उनको डिसमिस ना किया गया हो उस वहाँ से, कंपलसरी रिटायरमेंट न लिया हो, जैसे उनकी जिसकी साठ साल हो जाएगी रिटायरमेंट तो उनको तो रिटायरमेंट होना ही हो, तो कंपलसरी रिटायरमेंट न लिए हों अथवा आयोग के द्वारा सॉरी विभाग के द्वारा डिसमिस न किए गए हों अथवा रिमूव पर सर्विस से रिमूव नहीं कर दिए गए, यानी कि टर्मिनेट न किए गए हों, तो इस प्रकार का अगर न किए गए हों तो उनको छूट मिल सकती है। किस प्रकार से मिलती है? दो वर्ष की मिल सकती है, सर्विंग में हो अथवा रिटायरमेंट में हो। तीन वर्ष की छूट मिल सकती है हु आर डाइड, जो सर्विस में जिनकी मृत्यु हो चुकी है उनके। <clears throat> Department candidates of Chandigarh police up to forty years on तेईस एक दो हज़ार चौबीस। डिपार्टमेंट के लिए चालीस साल तक इनको मिल सकती है छूट। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख सकते हैं, minimum educational qualification bachelor degree minimum तीन साल, तीन साल का बैचलर डिग्री आपके पास हो अथवा मास्टर डिग्री हो दो साल का मास्टर डिग्री हो उसके, और इन किन में किन में होना चाहिए, कंप्यूटर साइंस में हो या इलेक्ट्रॉनिक्स में हो या इंस्ट्रूमेंटेशन में हो या कम्युनिकेशन में हो या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी में हो या <clears throat> मेकेट्रॉनिक्स में हो या कंप्यूटर एप्लीकेशंस में हो या डाटा सर्विसेज में हो, डाटा साइंस में हो या computer science and related field from any university या institute recognised by central state government and और approved by A I C T U G C. किसी भी ऐसे स्कूल कॉलेज के द्वारा जो भारत सरकार अथवा किसी स्टेट सरकार के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो उसके द्वारा, तथा जो ए आई सी टी ई अथवा U G C university grant commission U G C के द्वारा वेरीफाइड हो। Driving skill, possession of double, अगर आपके पास ड्राइविंग स्कूल है टू व्हीलर का, टू व्हीलर का और फोर व्हीलर का बात, यानी कि दो व्हीलर, दो यानी कि बाइक का भी और कार का भी, तो दो two wheeler and four wheeler का आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, मैंडेटरी है for male candidates of all categories on the date of submission. Date of submission यानी कि जिस जिस दिन डेट फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस डेट तक आपका डीएल अवेलेबल होना चाहिए। Computer skill ICT course in mandatory at entry level, वो एंट्री लेवल पर है। एप्लीकेशन फीस की बात करें एक हज़ार रुपया होगा अनरिजर्व और ओबीसी के लिए, एससी और ईडब्ल्यूएस के लिए आठ सौ रुपये होगा और ईएमएस के लिए एक्सटेम्पेड, अभी एक्सटेम्पेड है ईएमएस के लिए। नेक्स्ट देखते हैं criteria for selection, examination and syllabus क्या होगा, क्राइटेरिया क्या होगा। क्राइटेरिया दो टीयर में होगा, एक टीयर वन एग्जाम होगा, एक टीयर टू एग्जाम होगा। टीयर वन और टीयर टू दोनों ओएमआर बेस्ड टेस्ट होंगे, ओएमआर पर आधारित होंगे, यानी कि ऑफलाइन एग्जाम होगा। टीयर वन में हंड्रेड मार्क्स होगा, टीयर वन में हंड्रेड मार्क्स होगा और एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि वन बाई फोर कहें तो नेगेटिव मार्किंग्स होगी। इसके लिए सिलेबस होगा general knowledge and current affairs, reasoning होगी और न्यूमेरिकल एबिलिटी होगी। द मिनिमम क्वालिफिकेशन कट ऑफ यानी कि इन सब में ये तीन पार्ट हैं, इन तीन पार्ट हैं इसके लिए टीयर फर्स्ट के लिए, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन हो गए और हंड्रेड क्वेश्चन में से आपको चालीस परसेंट कम से कम लाना होगा अगर आप जनरल हैं तो। आपको कम से कम पैंतीस परसेंट लाना होगा यदि आप एससी कैंडिडेट हैं। आपको कम से कम पैंतीस परसेंट लाना होगा यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हैं, और यदि आप ई एक्स सर्विस मैन कैंडिडेट हैं तो कम से कम तीस परसेंट लाना होगा। इतना लाएंगे कम से कम, उसके बाद ही मेरिट में पास, मेरिट में जाएंगे। इतना नहीं लाएंगे तो आप मेरिट से बाहर हो जाएंगे, यानी कि भर्ती से बाहर हो जाएंगे, आपका मेरिट में जाने की कोई संभावना नहीं होगी। तो कम से कम इतना लाना होगा आपको। उसके बाद मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स ला लेंगे तो टीयर सेकंड में जाने के लिए एलिजिबल होंगे और टीयर सेकंड आएगा। टीयर सेकंड जो है पचास मार्क्स का होगा और टीयर सेकंड पचास मार्क्स, इसमें भी वन बाई फोर यानी वन में इसमें भी zero point two five negative marking होगी। टीयर सेकंड में भी निगेटिव मार्किंग होगी। जब टीयर फर्स्ट और टीयर सेकंड दे लेंगे, फर्स्ट टीयर फर्स्ट और टीयर सेकंड दोनों दे लेंगे तो दोनों का मेरिट मिलाकर जो है कि मेरिट शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और शॉर्ट लिस्ट जितनी वैकेंसी है उसका दस गुना, उसका दस गुना कैंडिडेट्स को निकाला जाएगा। किसके लिए? पीईएमटी के लिए, मतलब physical endurance and measurement test के लिए पीईएमटी के लिए दस गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा। देखिए जितनी वैकेंसी है उसका दस गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा, दस गुना अभ्यर्थी पीईएमटी देंगे, पीएमटी में जाएंगे तो क्या होगा, फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट कैसे होगा। देखिए रेस की जो बात होगी तो मेल कैंडिडेट के लिए सोलह सौ मीटर होगी और फीमेल कैंडिडेट के लिए आठ सौ मीटर की रेस होगी। मेल कैंडिडेट में क्वालिफाइंग होगा और फीमेल में भी क्वालिफाइंग होगा, लेकिन आज एज के आधार पर अलग अलग होगा। जैसे अगर एज आपके अठारह से तीस साल है और आप मेल हैं तो आपके लिए तीन सौ पचहत्तर सेकेंड यानी कि छः मिनट पंद्रह सेकेंड आपको दिया जाएगा आठ सौ मीटर क्वालिफाई करने के लिए। इसी प्रकार से आपकी एज अगर तीस से पैंतीस साल है तो आपको पूरा सात मिनट दिया जाएगा यानी कि चार सौ बीस सेकेंड दिए जाएंगे सोलह सौ मीटर क्वालिफाई करने के लिए। उसी प्रकार से अगर पैंतीस से चालीस साल आपकी एज है तो आपको सात seven whole three upon four minute यानी कि चार सौ चार सौ पैंसठ सेकेंड आपको दिए जाएंगे सोलह सौ मीटर क्वालिफाई करने के लिए। अगर आपकी एज चालीस से पैंतालीस साल है तो आपको दस मिनट दिए जाएंगे यानी कि छः सौ सेकेंड दिए जाएंगे। उसी उसी प्रकार फीमेल के लिए भी है, अगर फीमेल की एज अठारह से तीस साल है तो उनके दो सौ पचपन सेकेंड दिए जाएंगे। अगर फीमेल की एज अठारह से तीस से पैंतीस साल है तो उनको तीन सौ सेकेंड दिए जाएंगे। अगर फीमेल की एज तीस से चालीस के बीच है सॉरी पैंतीस से चालीस के बीच है तो तीन से पैंतालीस सेकंड दिए जाएंगे। अगर फीमेल की एज चालीस से पैंतालीस साल है तो तीन सौ नब्बे सेकंड दिए जाएंगे आठ सौ मीटर क्वालिफाई करने के लिए। उसी प्रकार से लॉन्ग जंप भी क्वालिफाई करना होगा, लॉन्ग जंप को भी क्वालिफाई करना होगा एज के आधार पर ही। आप यहाँ देख सकते हैं तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे लॉन्ग जंप के लिए, लॉन्ग जंप कूदने के लिए तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे और तीन अटेम्प्ट में से किसी भी भी क्वालिफाई कर लेते हैं क्वालिफाई माना जाएगा, और तीनों को तीनों फेल कर जाते हैं अटेम्प्ट को तो फेल माना जाएगा। मेल कैंडिडेट के लिए कितना होगा, कूदना कितना होगा, आठ, वही बात है अठारह से तीस साल एज है तो तीन दशमलव पंचानवे मीटर कूदना होगा, तीस से पैंतीस साल एज है तो तीन दशमलव आठ जीरो मीटर, पैंतीस से चालीस एज है तो तीन दशमलव छः पाँच मीटर और चालीस से पैंतालीस एज है आपकी तो तीन दशमलव पाँच जीरो मीटर। ये मेल के लिए होगा। फीमेल के लिए कितना कूदना होगा, लॉन्ग जंप क्या होगा, दो दशमलव सात चार मीटर होगा। एज अगर अठारह से तीस है तो अठारह, तीस से पैंतीस अगर एज है तो दो दशमलव छः जीरो मीटर, पैंतीस से चालीस एज है तो दो दशमलव पैंतालीस मीटर और चालीस से पैंतालीस एज है तो दो दशमलव तीन जीरो मीटर आपको लॉन्ग जंप देना होगा। ये ये भी क्वालिफाइंग मार्क होगा। उसके बाद हाई जंप होगा, इसमें भी तीन अटेम्प्ट दिए जाएंगे, तीन अटेम्प्ट में से किसी भी एक अटेम्प्ट में कूद जाते हैं, मतलब हाई जंप ले लेते हैं तो आपको पास माना जाएगा, तीनों अटेम्प्ट फेल कर जाते हैं तो फेल ही हो जाएंगे फिर। वहीं बात है मेल कैंडिडेट के लिए 1.14 मीटर, अठारह से तीस साल एज है तो एज अगर तीस से पैंतीस है तो 1.10 मीटर कूदना हो, ऊंचाई है ये। पैंतीस से चालीस एज है तो 1.05 मीटर और चालीस से पैंतालीस है तो वन मीटर। उसी प्रकार से फीमेल के लिए, फीमेल की एज अगर अठारह से तीस है तो 0.90 मीटर, तीस से पैंतीस एज है फीमेल की तो 0.85 मीटर, पैंतीस से चालीस एज है तो 0.80 मीटर और चालीस से पैंतालीस तो 0.75 मीटर लॉन्ग जंप देना होगा, सॉरी हाई जंप देना होगा। तो मेजरमेंट टेस्ट में हाइट की बात करें तो मेल के लिए हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल के लिए हाइट जो है एक सौ सत्तावन पॉइंट सेवन फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए। अब इसमें रिजर्वेशन की अगर हम बात करें तो relaxable for the following residential of notified hills area, hills area से अगर संबंधित आप हैं, हिल्स एरिया से किसी स्टेट से हैं तो फाइव सेंटीमीटर का आपको रियायत दी जाएगी, फाइव सेंटीमीटर का, यानी कि एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ही आपकी ली जाएगी हाइट। और फीमेल के लिए एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ही ली जाएगी, यानी कि एक सौ सत्तर की जगह एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल के लिए और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव की जगह एक सौ बावन पॉइंट फाइव ली जाएगी। वार्ड्स ऑफ पुलिस परमानेंट, यानी कि वार्ड्स ऑफ पुलिस परमानेंट अगर है तो आपको पाँच सेंटीमीटर दी जाएगी, वही चीज़ फिर हो जाएगी आपके लिए पाँच सेंटीमीटर छूट हो जाएगी, अगर मेल है तो इतना, फीमेल है तो इतना, वही बात। चेस्ट की, चेस्ट में किस प्रकार से छूट दी जाएगी, रिलैक्सेशन किस प्रकार, चेस्ट आपको सामान्य तौर पर अस्सी से चौरासी लेना, चौरासी से अट्ठासी सेंटीमीटर देना पड़ेगा और फीमेल के लिए ये एलिजिबल नहीं है, फीमेल के लिए चेस्ट नहीं नापा जाएगा, मेल के लिए चौरासी से अट्ठासी सेंटीमीटर, यानी कि चौरासी सेंटीमीटर आपको नॉर्मल कंडीशन में और फुलाकर अट्ठासी सेंटीमीटर।
Resident from notified hills area से अगर हैं तो पाँच सेंटीमीटर की आपकी छूट दे दी जाएगी, पाँच सेंटीमीटर की, यानी कि जो चौरासी था वो सेवेंटी नाइन हो जाएगा, उन्यासी हो जाएगा, और जो अट्ठासी था वो तिरासी हो जाएगा, यानी कि बिना फुलाए उन्यासी और फुलाकर तिरासी सेंटीमीटर। उसी प्रकार से वार्ड आप पुलिस पर्सनल है तो पाँच सेंटीमीटर आपको छूट दी जाएगी, वही यानी कि वही बात उन्यासी से तिरासी हो जाएगी फिर आपके भी। इसमें हाइट के आधार पर भी बोनस का मार्क का बात की गई है, जैसे bonus mark on the basis of height, male candidates having their one eighty three more centimetre above two marks bonus मिलेगा। एक सौ अठहत्तर, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर सामान्य हाइट है, लेकिन अगर आपकी हाइट एक सौ तिरासी सेंटीमीटर अथवा इससे अधिक पाई जाती है तो आपको दो अंक बोनस मार्क मिलेगा मेल के लिए। और फीमेल के लिए अगर फीमेल कैंडिडेट्स हैविंग देयर एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और अबव, एक सौ संतावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर सामान्य हाइट है, लेकिन अगर किसी फीमेल की हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर अथवा इससे अधिक पाई जाती है तो उसको दो अंक बोनस मिल जाएगा। और hills area candidates, hills area candidates के लिए क्या है, हिल्स एरिया अगर मेल कैंडिडेट है हिल्स एरिया से संबंधित तो आपकी एक सौ अठहत्तर सेंटीमीटर हाइट अथवा इसके ऊपर ही दो अंक बोनस मिल जाएगा। और हिल्स एरिया के आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको 160 सेंटीमीटर, एक सौ पैंसठ नहीं 160 ही की जगह पर दो अंक बोनस मिल जाएगा। एनसीसी की अगर बात करें तो आपके पास ए टाइप की एनसीसी है, ए सर्टिफिकेट है तो दो परसेंट मिल जाएगा, बी टाइप का सर्टिफिकेट है तो तीन परसेंट मिल जाएगा, और सी टाइप का सर्टिफिकेट आपके पास एनसीसी का तो पाँच परसेंट आपको अंक मिल जाएगा डेढ़ सौ अंक में से। डेढ़ सौ अंक में से डेढ़ सौ अंक का मतलब कि टीयर फर्स्ट में एक सौ सौ अंक होगा, टीयर सेकेंड में पचास अंक होगा, यानी कि दोनों मिलकर डेढ़ सौ अंक होंगे। तो इस डेढ़ सौ अंक में एक टाइप के सर्टिफिकेट वालों को दो परसेंट, बी टाइप के वालों को तीन परसेंट और सी टाइप वालों को पाँच परसेंट का छूट मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आपको सब जानकारी समझ में आ गई होगी, मुझे लगता है कि सब आपके क्लियर हो गया होगा। अगर Video अच्छा लगे तो Video को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो कर लें। धन्यवाद।